तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पे मार करो और मल्लाहों का चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो। बाहरी लोगों को जो बार बार यहाँ टिकट दिया जाता है तो यहाँ एक भी विकास कार्य नहीं गया है। बताती हूँ, यहाँ एक भी केंद्रीय विद्यालय नहीं है। यहाँ मेडिकल कॉलेज की आवश्यकता है, सरकारी हॉस्पिटल में आई सी यू की सुविधा नहीं है। हमारे गांव और दूर दराज से जो जंगली इलाका है, सब जगह से जो लोग आते हैं उनको सीधा पटना जाना पड़ता है। इसलिए जितना भी यहाँ विकास का कार्य रुका हुआ है उस सारे सपना को एक ही आदमी पूरा कर सकते हैं, जिनका नाम है विनोद यादव जी। और राष्ट्रीय जनता दल जो इस तरह से धोखा देने का काम हमारे नेता को दिए हैं, उसका भी जवाब देने का वक्त आ गया है। और इनके साथ तीन साल में लगातार विकास कार्यों के लिए हर एक गांव जहां जाना असंभव है वहां पर भी हमारे नेता जाने का काम किए और वहां के लोगों का सुख दुख और जो वहां के विकास कार्य रुका हुआ है उसको सारा देखने का काम हमारे विनोद यादव जी ने किया है। एक शेर पढ़ना चाहती हूँ। तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पे मार करो और मल्लाहों का चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो। अब वक्त आ गया है खुद तैर के पार करना है दरिया। और साथियों समझ लिए, जिस तरीके से हम लोग परीक्षा देते हैं तो एक साल में एग्जाम होता है, ये भी एक एग्जाम का वक्त है और ये एग्जाम पांच वर्षों में होता है। इसीलिए आपको पांच वर्ष जो है हर हाल में नहीं खोना है। नवादा के विकास के लिए हर हाल में विनोद यादव जी को सांसद बना करके दिल्ली में भेजना है, ताकि हमारा नवादा, जो सारे लोग नवादा नवादा करते हैं और सिर्फ वादा वादा होना चाहिए, ये यहाँ से मैं घोषणा करती हूँ। इसी के साथ और बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर, बहुत सारे वक्ताओं की कतार है, वक्त की कमी है। इसी के साथ मैं अपने।